विल्कम बेक टू माइ चैनल अगेन आज हम हमारी हेल्ड के बारे में कुछ बेसिक फिन्स डिसकस करने वाले है जैसे कि हमें नौर्मल ब्लड पेशर का लेवल डायबेटीज और WBC, RBC का level पता नहीं होता तो यह क्या होता है Blood pressure कैसे होता है Diabetes कैसे होता है यह सब हम इस वीडियो में छोटी छोटी जो बाते है ओर discuss करने वाले है तो चलिए पहले हम देखेंगे Blood pressure क्या होता है हमारी bodies में different arteries and veins होती है जो small होती है जो small होती है उसे हम veins बोलते है और जो बड़ी होती है उसे हम arteries बोलती है यह जो arteries होती है वो क्या करती है Heart से different parts को blood supply करती है तो arteries में जो blood होता है उसकी दोरा जो pressure applied होता है arteries को उसे हम blood pressures बोलते है blood pressures कब major किया जाता है जब हमारे heart का contraction होता है जब heart contract होता है तब एक blood pressure मेजर किया जाता है और before contraction एक pressure मेजर किया जाता है उसे हम systolic blood pressure and diastolic pressure बोलते हैं जो lower pressure होता है उसे हम diastolic pressure की बोलते हैं diastolic pressure before contraction of heart मेजर किया जाता है जब heart की muscles contract होगी तब एक pressure मेजर होता है वो generate 120 होना चाहिए 120 mm पर होना चाहिए और जो diastolic होता है lower blood pressure होता है वो 80 होना चाहिए इसकी normal range है 120 to 80 इसलिए जब हम blood pressure मेजर करती है तो two readings मिलती है एक high और एक low आज आज कल बहुत ज़्यादा भागदोर होनी की वज़य से 130 and 90 mmHg ए लेवल बहुत सारी लोगों की आती है जैसे जैसे आपने चेकिंग का different timing होगा उसकी सबसे blood pressure different आता है आपने कोई exercise की है या तो फिर walking करके आए हो तो आपका blood pressure obviously थोड़ा ज्यादा आता ह है और नॉर्मल कंडिशन में होगे तो नॉर्मल आता है इसलिए जब आपको blood pressure का कोई problem होता है तो डॉक्टर दिंग में चार-पाच बार आपको continuous चेक करने के लिए बोलता है तो आपकी situation कुंसे situation में आपका pressure क्योंसा आ रहा है उसकी इसाफ्स का आपको blood pressure है या नहीं है हमारा जो बॉड़ी में blood होता है उसके four components होते हैं जिस क्योंकि आपको बहुत सरे लोगों के ऐसे पता नहीं होता है कि इरेथ्रेसाइड जो है red cell से वही blood है या फिर hemoglobin है वहीं blood है इसलिए यह topic मैं आपके साथ discuss कर रही हूं हमारे blood में four components होते हैं जैसे कि plasma काहं आपी सी मतलब रेड़ पेसी जिसे हम इरेथ्रोसाइड भी बोलते हैं और डव्य बिसी यानिकी सपेत पेसी उसे हम यूकोसाइड भी बोलते हैं और प्लेटलेट्स RBC, WBC और Platelis उससे थोड़ा different होती है और Plasma Plasma में actually जो blood है वो suspended होते है Plasma it's a clear extra cellular fluid और RBC मतलब red पेसी उसकी level जो होती है और different difference होती है Mense और Uments में Mense में 4.7 to 6.1 million sales per microliter होती है होनी चाहिए 4.7 to 6.1 and in women's if that women is not pregnant in normal women's 4.2 to 554 मतलब मेंस से थोड़ा RBC का रेंज तो उमेंस में होता है तो थोड़ा कम होता है और चिल्डरन्स में 4.0 to 5.5 मिलियंस पर माक्रोलिटर होनी चाहिए यह है RBC उससे हमारे बोड़ी में Oxygen Supply का काम किया जाता है और जो सपैट पेसी है उससे हम रेंज 4500 to 11000 पर माइक्रोलिटर होना चाहिए यह जो लेवल है फूड़ींphin कम ज्यादा सकते डिपेंड ओन दर टेस्ट टेस्ट प्रोसीजर मतलब वो प्रोसीजर से किस प्रोसीजर से आपका बलड शेक किया गया है उस विसाब से उसका रेवन अलग-अलग होता है इसलिए जब आप चेक करते हो तब वो लैप से आपको कंसल्ट करना है कि कुन सा मेथड उनने साम करती है जैसे कुछ अंटी बॉडी में एंटर हो जाए तो उसके भाइट कर गए यानि कि युमिनिटी हमें प्रोवाइट करती है और हमारे बॉडी को बचाती है इसलिए उनको सरक्षक पेसी भी बोलते है और प्लेट्लेट्स प्लेट्स का लेवल जो है 1,50,000 तो 4,000 होना चाहिए ए बिपलेट्स तो है उक लोटैको याग्य्टार कर दिद फैक्टर प्रोड्यूर्उस करती है यह जब खून बहता है तो उसे क्यर्ग सक्यक दिदेने के लिए कुछ प्रक्रिंशर्य होती है प्लेटलेट्स बहुत इंपोर्टन होती है इसलिए प्लेटलेट्स भी नॉर्मल लेवल में आपकी होनी चाहिए और बहुत सारे लोगों को confusion है इसलिए मैंने यहाँ पर हीमोग्लोबिंग का separately आपको लेवल बताया है कि मेंस में 13.5 to 17.5 ग्रैम पर डेसलिटर होना चाहिए और उमेंस में 12.0 to 15.5 होना चाहिए बट बहुत सारे लोगों को confusion यह है कि उन्हें लगता है हीमोग्लोबिंग कम हो गया याने कि उनके बोड़ी में ब्लड सेल्स ही नहीं है या आरबीस आरपीस आरबीसी नहीं है या थो फिर ब्लड नहीं है हरना हेमोग्लोबिंग भूत ऑर डिफरनेट्टाश के इस Hadass i लॿंग को 어felीड को नो जू जब किस आरफ का दूसरे सेल्स को दूसरी कीशी इसको औक्सीजन की कम किरत है तो वहां से जाके oxygen के साथ एक cell से oxygen के साथ combine होके वो दूसरी cell में जहाँ कम तरता है उसे पहुचाता है और वहाँ से carbon dioxide के साथ combine होके वहाँ से carbon dioxide निकाल देता है इसलिए oxygen supply में हीमोगलोबिन important है तो हीमोगलोबिन का level आपकी body में होना यह जो level मैंने आपको पता ही है यह लेवल में हीमोगलोबिन होना आपको जरूरी होता है ग्लुकोज का normal level है वो बिफोर फास्टिंग 72 तो 99 mg पर डेसिलीटर यानि की 100 से कम होना चाहिए बढ़ ज्यादा कम नहीं from 72 तो 99 होना चाहिए और अप्टर मेल खाने के बाद दो घंटे बाद चेक करने के बाद वह 140 mg पर डेसिलीटर होना चाहिए यह उसकी प्रॉपर लेवल है कि अभी हमारे body का temperature हमारे body का temperature जो है सब को पता है कि 37.5 होता है बट जब मेजर करते हैं तो दो फैरनाइट में आता है तो फिर हमें कंवेजन होना हो जाता है तो जो नार्मल टेमपरेचर है सबाद चाहिए और चेक पोसीचिन आप कहां पर चेक करेंगे तो डिफरन की बाद चेक करेंगे तो थोड़ा आपका बोडी के टेंपरेचर 99 फायों से ज्यादा है 100 और 100.9 है तो फिर आपको फीवर है इसा कंसिडर किया जाता है यदि आपने पेच्चों को फीवर की मेडीसिन दे रहे हैं उनका टेंपरेचर कम हो रहा है तो सिर्फ आप उनकी सिंटम्स जो टेंपरेचर बढ़ाने की ह है और कम कर रहे है यदि आपको मेडीसिन देने के बाद बार बार बुखा रहा है तो मेडी उनको इंफेक्शन हो सकता है तो एज सब थिंग से वह हमें बैसिक पता होना चरूरी होता है और इसके साथ भी हमारी जो मेडीकेशन से उसके बारे में भी हमें जरूरी होना चाह इस दिया है फैमिरी में कौन से डिसीज हमारे पैरेंट्स को है या फिर रिलेट्व में है यह हमें पता होना जरूरी है और most important thing must watch on your weight जब आपका suddenly weight कम हो रहा है या फिर ज्यादा हो रहा है तो आपको वहाँ पर ध्यान देना है तो आपको कुछ problems हो सकती है तो thyroid हो सकता है या फिर other consequences हो सकते है इसलिए आपको आपके weight पर ध्यान देना है और जो आप medicine ले रहे हैं आपको doctor had prescribed किया है कि उगोँ आपको खाने से पहले लेनी है तो गहको खाने के बाद लेनी है तो खाने के बाद लेनी है क्योंकि कोई कोई medicine ऐसी होती है जो खाली पेट लिए तो हमें अलसस हो सकता है स्टमो कर सकती है इसलिए जब हमने डॉक्टर ने प्रिस्काइब किया है तब ही हो हमें मेडिसिन लेनी है तो यह जो सब बेसिक थिंग्स है हमारे हेल्थ के बारे में हो हमें पता होना जरूरी है आई होक मैंने ये वीडियो में आपके सब बेसिक थिंग्स किलिएर करने का प्रैस किया है और आपको जरूर प्रसन आइए होगी यदि आपको मेरा वीडियो प्रसन आया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और आपके फ्रेंट के साथ शेयर करना ना भूलिए थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो